मैं हूँ आलियनास की आजसेरबीन का एहम मौजू है इंजिन एलेक्शन में वजीराजम मोदी की हुकमराजमाद भारतिय जन्तापार्टी की वाज़िफ फते कॉंग्रिस ने शिकस तसलीम कर ली जन्ता मालिक है और मालिक ने ओर्डर दिया है तो मैं सबसे पहले नरेंदर मोदी जी को पीजेपी को बढ़ाई देना चाहता हूँ इंजिन इंतिखाबात और उनकी नतायच पर ही आज तफसीली नजर डालेंगे और ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि कॉंग्रिस और दूसरी जमातें अवामी हमायत हासल करने में क्यों नाकाम रही आप हमें टीवी पर देखने और रेजियो पर सुनने के अलावा हमारे तमाम सोशल मीडिया पेज़स पर भी फॉलो कर सकते हैं आप बीबी सी उर्दू का प्रोग्राम सेर्बीन देख रहे हैं इन जमें साथ मराहिल में मकमल होने वाले आम इंतिकाबात के नताइच की आमद का सिलसला जारी है वोटों की गिंती मकामी वक्त के मताबिक सुब आठ बचे शुरू हुई भारती जनतपाजी और उसके इतिहादियों को वाज़ सबकत हासल है इलेक्शन कमिशन के मताबिक लोकसभा की 542 निशस्तों में से बीजेपी 266 निशस्तों पर आगे है और 37 जीच चुकी है अगर इतिहादियों को मिला लें तो मजमूई तोर पर उन्हें 347 निशस्तों मिल सकती है ये तमाम नताइच हमारी वेबसाइट बीबीसी उर्दू डाट कॉम पर लाइव अपडेट हो रहे हैं आप जब चाहें वहां जाके इन्हें देख सकते हैं इन जा में मरकसी हकुमत बनाने के लिए 272 निशस्तें दरकार हैं और अब तक आने वाले नताइच के मताबिक बीजेपी को हकुमत साजी के लिए सादा अक्सरियत अपने ही बलबूते पर मिलती नजर आ रही है इसी दनाजर में बीजेपी के रहनुमा प्रकाश जावडेकर ने कहा जबर्दस्त विजय है जनता की जनता ने मोधी जी के नेथूत्व पे विश्वाज दर्शाया सुरक्षा के लिए मतां दिया देश के और देश के तरक्की के लिए वोट दिया ये देश के लिए दिया हुआ वोट है ये प्रो इंकम्बंसी वोट है ये पॉजिटिव वोट है कॉंग्रेस और उसके इतिहादियों को 86 निशस्ते मिलती दिखाई दे रही है जिन मेंसे कॉंग्रेस को महज 55 हासल होती नज़रा रही है कॉंग्रेस के सदर राहूल गांधी अपने रिवायती हलके अमेठी में बीजेपी की उमीदवार समुरत इरानी से हार रहे है राहूल गांधी ने मीडिया से बात करते हुए अपने पार्टी की शिकस्त तस्लीम कर ली मैंने कैंपेन में क्लियरली बोला था कि जनता मालिक है और मालिक ने ओर्डर दिया है तो मैं सबसे पहले नरेंदर मोदी जी को बीजेपी को बढ़ाई देना चाहता हूँ जो हमारे कॉंग्रेस पार्टी के कारे करता कैंडिडेस जो लड़े पूरा दम लगाके दिल से लड़े उनका मैं दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ पीजेपी ने तक्रीबन तमाम ही शुमाली और मश्रकी रियास्तों में तवक्वाद से बेहतर कारकरदगी दिल्ली में भारतिय जन्ता पार्टी के मरकसी दफ्तर में उनके हजारों हमायती जश्शन मनाने के लिए जमा हैं वहाँ से तफसिलाद बता रहे हैं BBC हिंडी के नितन स्रिवास्तव की बात है जो पिछले पाट साल में इस गवर्मेंट में किये उससे ज्यादा ये इलेक्शन आखरी दौर मनाते आते आते नरेंद्र मोदी की परसनालिटी वर्सेज ओपोजिशन होकर रह गया था जीज जो होती है वो अपने आप में सारे पुराने जख्म भुला देती है लेकिन जो फैक्ट है वो ये है कि पिछले पाट सालों में इस गवर्मेंट की डिमोनिटाइजिशन से लेके फॉरेंड पॉलिसी से लेके माइनॉरिटी इसको लेकर तवाब ऐसी पॉलिसी रही है जिलका खासा कडिसिजम हुआ है शायद यही वज़े है कि नरेंद्र मोदी ने खुद अपने आज विक्ट्री ट्वीट में इस बात की है इंक्लूजिवनेस की बात की है अब देखना यह है कि अगले पाट साल में हिंदुसान में भारत में इंक्लूजिविटी के नाम पर क्या कुछ देखने को मिलता है कॉंग्रिस के सदे दफ्तर के बाहर मौजूद नामनिकार जुबर एहमत का कहना है कि कॉंग्रिस को इस इलेक्शन में हैरान कुन फते की उम्मीद तो नहीं थी लेकिन वो गुज़शता इलेक्शन के मुकाबले में कहीं बहतर कारकरदी के लिए पुरूमीद थे यह साफ हो गया कि पार्टी की शिकस्त बिलकुल यखिनी है अब यहां पर बहुत कम लोग रहे गए जैसे कि यहां पर देख रहे हैं अब मैं इमारत के अंदर हूँ यहां पर दफतर है और बडड़े नेतार नेता जो लीडर्स है वो यहां पर कहा जा रहा है कि आएंगे लेकिन फिले हाल किसी ने तसदीग नहीं कि जिस नुएत की बरतरी बीजेपी को हासल हुई है उस पर पार्टी के रहनमाओं नहायत खुशी का इज़ार किया है क्योंकि ये नताइच एक्जिट पोल्स में की जाने वाली पेशन्गोई से भी कहीं बेहतर है इंडिया के वजीराजम नरेंद्र मोदी ने इंतिखाबाद से पहले अपने ट्विटर हैनल के साथ चौकीदार नरेंद्र मोदी लिखा था लेकिन काम्याबी के बाद लफ्स चौकीदार हटा दिया है और अब विजे भारत के हैश्टाग के साथ उन्होंने ट्वीट की और कि हम साथ तरकी करेंगे साथ खुशाल होंगे और सब लोगों के साथ मजबूत इंडिया बनाएंगे इंडिया एक मरतबा फिर जीत गया है और पाकिस्तान के वजीराजम इम्रान खान ने बीजे पी की कामियाबी पर इंटर्ण वजीराजम नरेंद्र मोदी को मुबार्ग बात देते हुए ट्वीट की और लिखा की वो जनूबी एश्या में अम्र तरकी और खुशाली के लिए काम करने के मुन्तजर हैं और इंडिया के इंतिखाबी नतायज पर बात करने के लिए इस वक्त दिली से हमारे साथ बराहरास मौजूद हैं दवायर की अर्दू वेब साथ सेर्बीन में खुशामदीद ये जो नतायज हैं ये तो एक्जिट पोल से भी बेहतर हैं बीजेपी के लिए वज़े क्या हुई ये बात अगर आप हम देखें तो खुद एक्जिट पोल पोल जो थे वो खुद हैरान कुन थे बहुत लोगों को जो लोग भी फील्ड में गए थे उनको खुद लग रहा था कि एक्जिट पोल जैसा भी नहीं होता बलकि अगर आप बीजेपी के लोगों से भी बात कि इतनी उमीद नहीं थी उनको ये उमीद तो थी कि मोदी दुबारा मुंतखब होंगे और दुबारा वजीराजम बन सकते हैं लेकिन इस तरह का मेंडेट मिलना बिलकुल सर्प्राइजिंग है इसके पीछे दो दो वज़े मुझे लगती है जिसकी वज़े से ऐसा हो सकता है एक तो यह है कि इस बार हिंदुस्तान का जो एलेक्शन है वो पार्लेमेंटरी एलेक्शन के बजाए एक प्रेसिडेंशल मोड में चला गया जहां दो लोगों के तर्मियान इंतखाव होता है आप जानते हैं कि हिंदुस्तान में डारेक्ट प्रधानमंत्री वजीराजम मुन्तखब नहीं किया जाते हैं जैसे कि अमरेका में प्रेजिडेंट मुन्तखब किया जाते हैं लेकिन अभी हालात ऐसे बन गए थे अगर कैमपेंट को हम देखने की कोशिब करेंए यानि मोदी वर्सिस राहुल गांधी टाइप का एक कैमपेंट चला और उसी पर प्रेजिडेंट के सिलसले में भी कही जा सकते हैं उसके कंपेरेजन में अगर हम देखें तो जाती तो पर मुझे यह लगता है कि अपोजिशन मजबूत हुई है अलबता यह कि जितनी उन्हें उमीद थी और खास दोर पर आप यूपी में देखें वहां दो पार्टी जो एक दूसरे के मुखालिफ समझे जाते हैं समाजवादी पार्टी और बहुजन समाजवादी पार्टी बीएस पी वो दोनों साथ आए वहां बीजेपी वहां उनको अच्छे नंबर्स मिलने के उमीद थे इसी तरह से आप देखेंगे कि इन नताइज में एक चीज़ देखने को मिल रहा है यह भी कि आप देखेंगे कि जहां एक तरफ बीजेपी अपने वोट्स कंसलिडेट करने में कामियाब हुई है उसी के लेफ्ट का गड़ समझा जाता था एक लंबे वक्त तक और फिर उडिसा है तो इन्होंने एक्सपैंड भी किया है ना सिर्फ की जो इनका वोट्बैंक था और जो सीटें थी उसको कंसलिडेट किया है बलकि एक्सपैंड भी किया है उससे एक बात तो ये समझ में आती है कि जो दोनों पार्टियों के बीच एक मतलब इतिहात हो गया था लेकिन कहीं न कहीं जमीनी तोर पर मतलब जो लिडरान थे उनके बीच तो एक समझदारी हो गई थी लेकिन वोटर्स वोट ट्रांसफर नहीं हुआ ऐसा मुबसरी इनक कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि इन अतायद से साफ जाहर होता है कि मुल्क में हिंदुत्व का जो नारा है वो गौमी शनाख बन रहा है ये तास्र किस हद तक सही है आपकी नजर में ये इस इस तास्र से बिलकुल इनकार तो नहीं किया जा सकता है और उसकी एक मिसाल तो कि आप देखें कि भोपाल में मदप्रदेश की जो दारोल हुकूमत है भोपाल वहां एक कॉंग्रेस के कदावर नेता को एक ऐसे कंडिडेट ने डिफीट किया एक ऐसे कंडिडेट ने हराया और बड़े मार्जिन से हराया है जो कि हिंदुत्वा की एक तरह से आइकॉन सम क्या वो इस पे इखतिलाफ की प्यादत भी कर सकेगी इस पार्लिमेंट में मुझे लगता है कि कर सकेगी उसकी एक वज़ा यह है कि अगर आप राहूल गांदी के कैमपेन को देखने के कोशिश करें जो उन्होंने इस दर्मियान चलाया और खास तोर पर पिछले दो सालों मे दो-तीन सालों में जिस तरकी एकसेप्टिबिलिटी राहूल गांदी को मिली उसमें ऐसा महसूस होता है कि वो अब पहले के बनुस्वत जब उनको अकसर पपू कहा जाता था और अब एक तरकी एकसेप्टिबिलिटी है मीडिया में उनको स्पेस भी मिलने लगा है यह आने सेर्बीन में आगे चलकर आपकी मुलाकात कराएंगे नौजवान खवातीन वोटर से कि आने वाली सरकार से उनकी क्या तवक्वाद है बीबीसी उर्दू की प्रोग्राम सेर्बीन में एक बार प्रेख खुशाम दीद मैं हूँ आले नासकी इंडिर इलेक्शन्स की बात जारी रखते हैं आज के इंतिखाबी नतायश के बाद आने वाली हुकूमत से इंडिरा की नौजवान आबादी खुसान नौजवान खवातीन को किस तरह की तवक्वात है हमाई साथी समरा फातिमा ने मुक्तलिफ शौबों से तालुक रखने वाली तीन खवातीन से बीबी सी के दिली बियोरो में बात की और रीम अश्रफ से पूछा कि आप पसमांदा तबके के साथ काम करती हैं आपको जमीनी सते पर किस तरह के हालात नज़र आते हैं पहला हमारा कमिटमेंट था कि हम 6% अपने जीडीपी का एडुकेशन सेक्टर को देंगे उस तरह की फाइनांसिंग उस तरह की स्पेंडिंग करेंगे वो आज तक हम नहीं कर पाएं हम उसके करीब भी नहीं समरीन अगला सवाल मेरा आप से है जब नदेंडर मोदी जी के बारे में भारत के बाहर कहीं बात होती है तो इनकी दो तरह की इमिजिस की बात होती है एक तो लोग कहते हैं कि वह बहुत स्ट्रॉंग लीडर है और दूसरी बात यह कहीं जाती है जैसे क्या फॉर्न मीडिया में भी पढ़ते हैं कि उन्हें हाल में एक डिवाइसिव लीडर कहा गया कितनी एहमियत रखती है यह दो बाते मुझे लगता है कि इन पाँच सालों में जिस तरह का कम्यूनल पोलराइसेशन मैंने महसूस किया है जितना यह लिंचिंग के कैसे आए हैं आपका हिंदू-Muslim वर्ड जितने जादा आपके मीडिया में देखे गए हैं मैं ऐसा चाहूंगी कि जो नई हुकूमत आए किसी की भी बने वो थोड़ी इंक्लूसिव ह कि हम हम या मैं यह इसलिए नहीं कह रही क्योंकि मैं एक पर्टिकुलर क्लास या डिलिजन को बिलॉंग करती हूं मैं इसलिए कह रही हूं क्योंकि मैंने महसूस किया है मेरे आसपास मेरा नाम सम्रीन है और मुस्स थबसे पहला सवाल जब कुसे को यह पता चलता है कि मैं आप तो मुसलमान जैसी दिखती ही नहीं हैं, तो यह मुझे standard question है, जो मुझे हमेशा से मेरे उपर आया है, ऐसा सवाल ही क्यू है, कि मुसलमान दिखते नहीं है, आप या ऐसे क्यू होना चाहिए, या जो polarization हो रहा है, religion के नाम पे, वो मुझे लगता है, मैं उम्मीद नहीं government में comfort दिलाया जाए minorities को, सिर्फ मुसलिम की ही बात नहीं करें, अगर आपकियों की करें, तो उस तरह से मैं चाहूंगी, कि polarization जो है, वो please please कम किया जा, communalism के नाम पे जो है, इस गुफतकू के लिए मैंने चंद लोगों को मदू किया, उनको invite किया, और जादे तर लो development नहीं हो रही थी, तो हम बहुत सारे RTIs लगाते थे, तो हमें घर पर RTIs का later लेकर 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 दमकी देने, क्या अपने मेरे खिलाफ RTI कैसे लगा दी, नई हुकूमत से आप क्या चाहती है, मुझे लगता है कि एक बहुती progressive approach आपकी development sector में, जहां पर synergies exchanged हो, और positive हो, और जो communal polarization है, उसको प्लीज कम करें, तास्तरीन खबरों के लिए, आप जब चाहे हमारी website पर आ सकते हैं, यहां आपको दुनिया भर से खबरों के लावा तदसिये, अबसरे, तसावीर और विजियोज भी मिलेंगी, पता है bbc.com forward slash urdu और इंडिया में इंतखाबी नतायच के बारे में, पाकिस्तान में क्या रत्यमल है, इस बार में बात करने के लिए चलते हैं, इसलम अबाद, जहां bbc की नामनेगार शुमाला जाफरी हमारे साथ बराहे रास मौजूद हैं, शुमाला बीजेपी की इस वते को वहां पाकि नूबी एशिया की अमन और खुशाली के लिए, मजमूई तो पर पाकिसान में देखा जाए, तो ये कोई गहर मतवक्य नतीजा नहीं है, इसके बावजूद जो मजमूई तो पर लोगों का रदे अमल है, वो थोड़ा मायूस कुन रहा है, हमारी आज सार दिन लोगों से पाकिसान और इंडिया के जो तालुकात हैं, उनमें दूरियां बढ़ेंगी, और जो तालुकात के मामूल पर लाने की उमीद या आस थी, वो लोगों को तूटती हुए आज महसूस हो रही थी. आजसे शुमाईला आपने कहा कि शायद हालात बहतर ना हों, लेकिन जो पिछले कुछ अरसे से कशीद की चल रही है, क्या आप आपको लगता है कि शायद वो कम हो जाए ऐसे से कि इमरान खान साब ने कहा था कि अगर नरेंदर मोदी जीत गए तो शायद हालात दोनों मुल अब आज इमरान खान की तरफ से जेस्चर दिया गया है और कल जो है वो रात को जो शिंगाई जो तावन तन्जीम है, उसके साइड लाइन्स पर उसके ड्लास में पाकिसान के फॉररन मिनिस्टर की उस सुश्मा सुराज की मुलाकात भी हुई है, तो उस एक जेस्चर को भ चुके पाकिस्तान के खिलाफ नफरत का वोट लेके पाकिसान में लोग समझते हैं, बरसर एक्तिदार दुबारा आएं हैं, तो वो किस हद तक तालुकात को बेतर बनाएंगे, ये आने वाले दिनों में ही बता चलेगा इसलम अबाद से शमाला जाफरी हमसे बात करने का बहुत शुक्रिया, आप अगर चाहें तो मुझसे और हमारे दिगर साथ ये उसे ट्विटर पर भी राप्ता कर सकते हैं, मेरा ट्विटर है अट आलियनासकी आज सेर्वीन में इतना ही, कर फिर हाज़िर होंगे, तब तक मारी वेबसाइट बीबीसी उर्दू.डार कॉम देखते रहें, आलियनासकी को जासे देचे